हेलो फ्रेंट्स, आख में आपको दम आलू बनाना बता रही हैं दम आलू बनाने कलीश हम्म्रण यहां फे आख गेजी आलू घू लिये हैं छोटे आलू ली जोगाएर, इन्हें बेली पुटाटू भी कहते हैं कुकर में पान डालकर नमक डालकर दो सीटी लगा लिया है इसने बोल करके रट लिया यह ठंडे हो चुके हैं एक मेडियम साइज की प्याज लिया है और इसे काट लिया है गानिशीं के लिए यहां पर हमें अरे धनिया लिया है नमक ले लेंगे स्वाथ के अनुसरा एक चमचद्रक लेशन पेस्ट हैं हमने 10 से 12 कली लेस्ट कियों हैं और यह चाट लेकर लेकर पेस्ट प्यार कर लिया है हाथ तब फ्रस्ट दही एक छोटा चमच धभनया पाउडर हाथ चोटी चमच हलगी पाउडर दो छोटे चमच लाल मिर्च पाउडर दो छोटे चमच जार से पांच रावी नची ज रबे लए वह में हम्ने कर दो हुए इससे में इसे बचल के को आदू कुर्ग तरीके सही ठंड ही है पुरत कर H लते हैं छीलने के बाद हम पॉरक की मदर से सब तरब से अच्छे सचेटा कर लेते हैं अज़े तरह से चेजा करने सब दरब ज़ें, आप चाहे तोल्बिक का भी इस्तमाल कर से रहते हैं, ताके मसाले अच्छे से अंदर तक हो जो r pon आई, कागाय की घरने उटें हैं दोगाय कर दर तो चीए मसाले, तो परनानी कर लिए माइव तो पहलेज के मसाले सी, अ और नहीं हम पाइन पॉडर कर लेदें, एक से दो मिनट ते और रोस्ट करने के बाद, यह अच्छे से घुंडगे इसे हम पीछाह में डाल कर यह तयार कर लेदे जावे, यह पीस लेख जाने है, कढ़ाई में, हमें वह बड़े हमें अश्टेल जाल दी है, अब अच्छे से को ऩो प्राई करना है कि अच्छे से प्रेट प्रणे के सब तरब से गुल्दंब्राउं को टटाई कर लिया है कि अच्छे से गुल्दंब्राउं तरब लेकिधे साथ कर देदें कर दें कर दें कर दें कर दें मालू के लिए मसाला तेवार कर दें हैं तो इसके लिए पुकड़ाई में एक बड़ा चमश्टे भी डालेंगे दिल्वेरा मोगया है तो इस तरचबत कर दालें तो इसे हलका से फ्राइब करीए तिया आज हमने हलके से ही प्राउन करी है जब आपने इसे पाकाना नहीं इसमें अधरक लेशन भी डाल ते जाएं जाएं जब ये शेटे दो मिमेट चलालेंगे इसमें काज़ी डालें काज़ी डालके चला लिया है अब हम गैस बन कर देंगे और इसे ठंडा होने देगे और इसका भारी पेस्प तयार कर देंगे एंगे, आरे ही लिक्तरेषी प्रभारी द्रैख जब कर देथिए जब स्वर्मिशी जाएं के पेस्प तयार कर दे जिजब में एंगे वर्य स설 अब दोखे दोचा हुआ जोड़ी आखे मलीशी पारट वार्स दीर लिया पावड़र इने विया प्याज काना कजू पेस्ट तैयार के प्रेट आल देखें, पाई टालें, थल्दी मिर्ची दनिया पाउडर और हानले काजू अब काजू अब प्याज और अदर कलैसू का पेस्ट से बाल दिया है, अब अमेसमे नमक दाल देखें, अब आध के नमक टालें, वह जो के सारे खड़े मसालों अब आज को इंडम दीमा कर देंगे और इस वाज पर दही जालें, अगर आप तेज आज में घरम ज्यादा गरम में डालें तो दही पट्टे कर देखें, इसलिए आप इसे आज को इंडम दीमा कर देखें, और दही जालकर लगाताँ चलाएं अब अब में इसलिए अब हम इसलिए म आप नदब गर्णी डाल देते हैं, और ग्रेवी में उबाल आने देते हैं, अब उबने लगी है, अब हम इसलिए अब आप देते हैं, जो आपने प्राइए करके रखे हैं अच्छे से मिक्स कर देते हैं और आज को सिम कर देते हैं और इसे ढख कर 10-15 मिनट तर पका लेते हैं ताके सारे मसाले अच्छे से आलू में अच्छे तुम दाल देते हैं अलाई दल देते हैं, जिसमिस करते हैं, इसे एक मिनट और पकाएंगे और इसे सर्फ करेंगे, दर मालू बहुत ये टेस्टी रेसिपी है, एक बार आप घर पे जो ट्राइ करेंगे, नान, पूरी, पराथा, ये सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है, हां टेको लेते हैं, हैंगे घरुते हैं, घर आप बारे करेंशने ये रेकाएंगे ना लिए बहुते हैं।